थेलो एवरीवन तो देखिए हम लोग कर रहे हैं हमारा राजिस्थान क्लास 8 चैप्टर number 10 राजिस्थान में कला एवं संस्कृती तो जिसमें हमने दुरगों के बारे में बात कर ली थी दुरगों से सम्मध जो भी कुशन बन सकते हैं इस चैप्टर में वो सब भी मैंने डाउन करिए ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं कुशन 30 क्योंकि ये कुशन जो है वो इतने ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि आपके एक्जाम में जो भी कुशन पूछे जाएंगे वो बुक से ही होंगे इन बुक से ही होंगे किसी गाइड से नहीं बनेंगे ठीक है तो चलिए कुशन 30 देखिए मंदिरों का विकास किस काल से माना जाता है मंदिरों का विकास किस काल से माना जाता है तो गुप्त काल से ही माना जाता है जगदीश मंदिर सहस्र बाहु मंदिर अंबिका मंदिर रिशव दिव का जैन मंदिर तो ये कहा है तो मैंने एक ही जग पूर ना होकर मेवाड आ जाए तो आप मेवाड को सही करेंगे क्योंकि उदैपूर मेवाड में ही आता है श्री नाज जी का मंदिर चार बुजानात मंदिर कहा है तो ये जो मंदिर है वह है रासमद में है ठीक है याद रखें ये मंदिर कहा है रासमद में मेवाड के मंदिर क्या रहेंगे उदैपूर में जो हमने पढ़े रासमद में हमने पढ़े जगदीस मंदिर सहस्र वाहू मंदिर अंबिका मंदिर स्रीनाज जी मंदिर एक लिंग जी मंदिर रिशवदेव जैन मंदिर और चार भुजानात मंदिर कहां पर है ये मेवाड में है देखिए कुशन बहुत ज़्यादा important है आपके exam में ऐसे ही उठकर आते हैं हर बार कुशन यहीं से आते हैं मैं आप लोगों को बार बार बोलती हूँ हर साल बोलती हूँ ठीक है जो बचे ध्यान देते हैं बात पर तो वो लोग कर जाते हैं marks भी बहुत अच्छे आते हैं और जब marks अच्छे आते हैं तब आप लोग बोलते हैं कि मैं हम आपने सही बताया और जो लोग नहीं जानते हैं वो लोग जान लीजिए जो आपके कुशन आएंगे exam में वो इन ही chapter में से आएंगे आप लोग RBSC की बुक पढ़ लीजिए NCRT में हमारा राजिस्थान बुक जो है वह पढ़ लीजिए तो आपका selection कोई नहीं रोक सकता है किसी भी guide से कोई भी question paper नहीं बनाया जाता है कोई भी state की बात कर ले तो जहां उस state में जो बुक चल रही है तो वहीं से question जो है वो आपके बुकों से ही बनाया जाते है guide का सहारा कोई भी examiner नहीं लेता है तो चलिए देखिए question 34 क्या कह रहा है कि मारवाड के प्रमुक मंदिर है देलवाडा जैन मंदिर, रनकपुर जैन मंदिर, किराडू का मंदिर और ओशिया का मंदिर देलवाडा का जैन मंदिर कहां इस्तित है तो ये मारवाड में है लेकिन मारवाड में भी देलवाडा का मंदिर कहां पर है शिरोही में आबू पर्वत शिरोही में इस्तित है देलवाडा जैन मंदिर वहीं पर हमने रिशव दिव का जैन मंदिर देखा था तो वह है मेवाड में है उदैपुर में अब तेखिए याद ऐसे ही किया जाता है या तो आप ऐसे याद करने मिवाड के सभी प्रमुक मंदिर या आप ऐसे याद करने कि प्रमुक जैन मंदिर कौन कौन से है तो जिशब दिव का जैन मंदिर उदैपूर में है वही हमने देलवाडा जैन मंदिर देखा शिरोही में है किराडू का मंदिर कहां इस्तित है तो यह मंदिर जो है वह कहां है बाड मेर में ओशिया का मंदिर कहां इस्तित है तो यह मारवार में ही है और मारवार में जोदपुर में ओशिया का मंदिर इस्तित है ठीक है वीडियो जो है वो मैं बिल्कुल छोटे ही बनाती हूँ उसका reason क्या होता है हर एक question important रहता है किसी को भी आप ignore नहीं कर सकते हो जादा बड़ा वीडियो यदि बना दिया जाए तो आप लोगों का जो interest है वो भी नहीं रहता है और आप लोगों को याद भी नहीं हाडोती के प्रमुक मंदिर कौन से है हाडोती के प्रमुक मंदिर कौन से है तो यहां पर बाडोली मंदिर रावत भाटा चित्तोडगड में है भन देवरा बारा जिले में है कसवा मंदिर कोटा में है कमलेश्वर महादेव का मंदिर पूदी में है सूर्य मंदिर जो है वो खाटू शाम जी का मंदिर कहां इस्तित है तो यह सीकर जिले में है ठीक है या हम बोल सकते हैं कि सेखावटी का मंदिर है यह खाटू शाम जी का मंदिर क्योंकि सेखावटी शेतर में आ जाता है चूरू सीकर जुन जुनू ठीक है सेखावटी के प्रमुक मंदिर कौन से है तो यहाँ पर एक तो खाटू शाम जी का मंदिर हमने देख लिया सीकर में है आभा नेरी मंदिर दोसा में है गोविन देव जी का मंदिर कहां है जैपुर में आभानेरी मंदिर दोशा खाटु शामजी मंदिर सीकर गोविन देवजी का मंदिर जैपूर शाक्य-देवालें में या साक्त देवालें में किसकी मूर्थियों की प्रधानदा है तो यहां पर महिशासुर मर्धनी इन मूर्थियों की प्रधानता है ठीक है? राज सम्मत का मूलेला गाउं किसके लिए प्रशिद्ध है? कई बार एक्जाम में ये कुश्चन आ चुका है और देखिए छोटी क्लास है एर्थ क्लास तो सोचिए कितने इंपोर्टेंट है यहां से कुश्चन जो है वो आपके एक्जाम में आ रहे हैं तो राज सम्मत का मूलेला गाउं जो की मूर्थी कला के लिए प्रशिद्ध है मिट्टी की मूर्थियों को आग में पका कर बनाने की कला को क्या कहा जाता है? तो इसे जो है टैरा कोटा कहा जाता है ठीक है? क्या कहा जाता है? टैरा कोटा कहां की हवेली परंपरा सु प्रशिद्ध है कहां की हवेलिया जो है वो प्रशिद्ध है तो जैपुर की हवेलिया जो है वो बहुत प्रशिद्ध है ठीक है, उनके उपर जो चित्रकारी है, जो कलाकरती है, उसके कारण हवेलियां जो है, कहां की प्रसिद है, जैपुर की, सालम सींग की हवेली, नतमल की हवेली, पटवों की हवेली, कहां की प्रसिद है, बहुत ही important है, इनके बारे में पूछा जाता है, कई वार, एक्जाम मे तो यह जो तीनों हवेलियां है वो कहां की? जैसल मेर की राम गड़, नवल गड़, मुकंदगड, मंडावा और लक्षमनकल की हवेलिय कहां है तो सेखावती शेत्र की है यह प्रसिद्ध हवेलिया छतरियां तथा देवल किसे कहते हैं तो राजिस्थान के शाषकों सामन्तों स्रेश्टी वर्ग आदी द्वारा अपने पूरवजों की स्मृती में जो इसमारक बनवाए जाते हैं उनको छतरियां कहते हैं और देवल कहते हैं ठीके 84 खंबो की छतरि कहां है तो बून्दी की प्रसिद्ध है 84 खंबो की छतरि मूसी महरानी की छतरि कहां इस्तित है तो इनकी छतरि जो है वह है अलवर में है और यह असी खंबो की छतरि बनी हुई है ठीके गोपाल सिंग की चत्री कहां इस्तित है तो गोपाल सिंग की चत्री जो है वह करोली में इस्तित है सेठों की चत्री कहां इस्तित है सेठों की चत्री जो है वह रामगड में इस्तित है तो जैपुर में गैंटोर में नाहरगड जैपुर में इस्वरी सिंग की छत्री है जस्वन्त थड़ा कहां इस्तित है तो यह कहां है जोधपुर में और सरदार सिंग द्वारा इसे निर्मित करवाया गया बड़ा बाग की छत्रियां कहां पर है तो बड़ा बाग की छत्रियां कहां पर है तो बड़ा बाग की छत्रियां जो है वो जैसल मेर में है और भाती सासकों की ये छत्रियां है तो आज हम यहीं तक करेंगे और इसके बाद थोड़े से ही कुशन जो है वो बागी है जो कि हम वीडियो में करेंगे ठीक है तब तक इनको रिवाइज करिएगा थैंक यू